स्रीशुवाय नमस्तुबं, उम्नमस्युवाय दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल 4Q व्लोग में आज नांदेड महराष्ट शुमापुरान कथा पंडाल में हमारा दूसरा दिवस होने वाला है और यहाँ पर लाखो जनता का भी दूसरा दिवस है शुमापुरान कथा का दूसरा दिन है पंडित प्रदीप मिश्र जी कथा करने पहुच चुके हैं लेकिन यहाँ पर पानी बरसात के वज़े से महाल विगड़ गये नांदेड शुमापुरान कथा पंडाल की तो वैवस्ता बहुती बढ़िया की गई थी लेकिन पानी बरसात इतना जादा गिरा की कीचड़ वगरा फैली जाता है मिटी में लेकिन तब भी यहाँ पर महराश्ट की लाखो जनता शुमापुरान कथा सुनने आई है वो भी पानी बरसात में जोकि इनके मन में इतनी जादा स्रदा बैट गई है किये बोले की भक्ती करते हैं बहुत चुके यहाँ पर कता पंडाल में जबकि यहाँ पर पानी बरसात का महौल है और पानी तो सुबह बहुत ही जादा टेश था अभी तो फिलाल इतना कम है कि यहाँ पर खड़े हो सकते बिना चत्ते के लेकिन जादा दिर रहेंगे तो आप पूरे उपर से नीचे तक बिन जाएंगे लेकिन यहाँ पर फिर भी जनता आई है छत्ते लेकर आई है अपनी सुविदा बना करके यहाँ पर सुमापुरान कता का स्रवन कर रही है आप सभी देख पा रहे होंगे वीडियो को लाइक करिए चैनल को श्रडदा है बती है और यहाँ पर सभी शुमापूरान कता दर भी इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सुस्क्राइब करिये चैनल को सुम्कूरान करिए जंता करी है। पर बोले बाबा भी ज़्यादा देर निरास नहीं करतें, रात भर तो पानी गिरा ही था लेकिन फिलाल अभी थोड़े देर बाद यहाँ पर पानी बंद हो गया, जब कता छुटने का समय हुँआ और यहाँ पर फिलाल बीड बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, जब कता छु पंडित प्रदीप मिशाजी के इस चैनल के माध्यम से जुड़ जाए और बोले की भक्ती में जुड़ जाए दोस्तों यूटुब चैनल को सब्सक्राइब करके और ज्यादा ज्यादा शेयर करिए इस वीडियो को अपने वर्ट्सअप इंस्टा और अन्य प्लैट्फॉर्म पे तो स्रीश्वाय नमस्तुवाय अगली वीडियो में जैश्राम दोस्तों